सर आपने तो ऐसा नाम ले लिया कि दिन ही खराब हो जाए। खैर चलिए, एनजी पांडे एंड सन्स इन्होंने कंपनी बना दी है। अब इसमें हमको एंट्री पास करनी है और एंट्री भी पास करने से पहले हमें यह समझना है कि हम category कैसे बनाएं, ठीक है। तो category बनाने के लिए क्या करना है हमको कि यहां से Create पे जाना है, ठीक है। और Create पे जाएंगे तो यहां पर स्टॉक ग्रुप नजर आएगा, स्टॉक category नजर आएगी, स्टॉक आइटम नजर आएगा, यूनिट और गोडाउन। इन्वेंट्री मास्टर्स में आपको ये चीजें दिखेंगी। तो सबसे पहले हम ग्रुप बनाते हैं। तो ये आ गए ग्रुप पर। तो आप ग्रुप बना लीजिए मेडिसिन का। तो एक मेडिसिन का सर ग्रुप बना रहे हैं, एंटर कीजिए, एंटर कीजिए। अब यहां पे ये ग्रुप है, अब एंटर कीजिए, एंटर कीजिए, एंटर कीजिए, एक्सेप्ट करा लिया इसे। तो एक मेडिसिन का हमने ग्रुप बनाया। अब बाहर आ जाते हैं। अब यहां पर category दिखाई पड़ रही है, स्टॉक category. तो एक category बना लेते हैं। मेडिसिन में कई सारी कैटेगरीज होंगी, तो एक ही नहीं दो तीन category हम बनाएंगे। जैसे सर बना रहे हैं पेन किलर, तो ये पहली category हो गई पेन किलर की, जिसमें पेन किलर्स की कुछ मेडिसिन आएंगी, ठीक है। तो ये हो गया। और अब एंटर प्रेस कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए, एक्सेप्ट करा लीजिए। दूसरी category बना लीजिए आप क्रीम की, ठीक है। एंटर कीजिए, एंटर कीजिए, एक्सेप्ट करा लीजिए। ये हो गया। तो ये category तो बना ली। अब स्टॉक आइटम बनाते समय इसकी एंट्री कैसे पास होगी वो हम बात करेंगे। तो आप यहां से भी स्टॉक आइटम बना सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए यहीं पर स्टॉक आइटम बनाते हैं और देखते हैं कि इस category का उपयोग कैसे करेंगे हम। तो यहां पर स्टॉक आइटम में जैसे कि सर डाल रहे हैं यहाँ पे बोरो प्लस, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया और यहां पर आएंगे तो यहां पर आपको अंडर में दिखेगा आपका ग्रुप, तो ग्रुप आपका मेडिसिन हो जाएगा। अब यहां पर आते हैं तो डायरेक्टली हमें यूनिट दिखाई पड़ता है। category तो कहां गई, ग्रुप तो आ गया लेकिन category नजर नहीं आती है। ऐसी प्रॉब्लम अगर आपके साथ आती हो तो ये वीडियो आप देखिए, आपकी प्रॉब्लम गारंटी के साथ दूर हो जाएगी। और यहां पर आपको कीबोर्ड से फंक्शन बटन F12 press करना है। अगर आप Tally Prime use कर रहे हैं तो F12 button press कीजिए। जैसे ही F12 press करेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन की विंडो ओपन हो जाएगी। यहां पर आपको दिखाई पड़ेगा stock category, use stock category for stock item. तो यहां पर जाकर के आपको इसे यस कर देना है। वाई प्रेस कर देंगे तो ये यस हो जाएगा। एंटर प्रेस कर दीजिए और कंट्रोल ए प्रेस करके इसे करा लीजिएगा एक्सेप्ट। अब यहां पर यूनिट बनाने की बारी है, तो यहां पर आइटम, पीसेस, कुछ भी आप यूनिट बना सकते हैं यहां पर जाकर के, ठीक है। ये किसके अंडर में जाएगा अब आपको ये दिखाई पड़ने लगेगा। तो ये क्रीम है तो क्रीम के अंडर में ये चला जाएगा। एंटर प्रेस करेंगे, अब यहां यूनिट बना लीजिए। ओके, तो यहां पे आइटम कर दीजिए आईटीएम, ITM, और यहां पे पूरा नाम लिख दीजिए आइटम। अब बोरोप्लस क्रीम अगर हम खरीदेंगे तो 2, 3 या 4 खरीदेंगे, ऐसा नहीं है कि 1.5 खरीदेंगे, 2 2.5 खरीदेंगे। तो इसीलिए यहां पर डेसिमल पॉइंट मैंने 0 रखा है, डेसिमल प्लेसेस, ठीक है। एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, ये एक्सेप्ट हो गया। अब इसको पूरे को कंट्रोल ए प्रेस करके आप एक्सेप्ट करा लीजिए। इस पर हम अभी जीएसटी नहीं लगा रहे। अब बाहर आ जाइए यहां से। अब इसकी जब पहली एंट्री हम कैश में ही पास करेंगे, क्योंकि मैंने अभी कोई पैसा रिसीव नहीं कराया है कंपनी में, तो यहां से we press कर लेंगे और यहां पर आएंगे तो यहां पर एक्चुअल और सेपरेट बिल की क्वांटिटी, एक्चुअल और बिल्ड आइटम की क्वांटिटी वाली ऑप्शन को मैंने चालू कर रखा है। यहां पर एंटर एंटर प्रेस करके आप यहां आ जाइए और यहां कैश में ही हम परचेजिंग करेंगे, तो यहां कैश करके और आ जाएंगे यहां पर। तो यहां पर अब परचेज अकाउंट का लेजर बनेगा। यहां पर परचेज अकाउंट का लेजर लगा लीजिए आप इजीली। ये कर दिया परचेज अकाउंट A/C। तो ये हो गया परचेज अकाउंट, ये जाएगा अंडर परचेज अकाउंट में और एंटर प्रेस करके इसे एक्सेप्ट करवा लीजिए। कंट्रोल ए प्रेस कर सकते हैं आप, एक ही बार में एक्सेप्ट हो जाएगा। अब स्टॉक आइटम हमने बनाया था बोरो प्लस, तो ये बोरो प्लस आपको शो हो रहा है, यहां पर आ जाएगा। अब कितना बोरो प्लस एक्चुअली में आप दे रहे हैं, तो मान लीजिए कि 20 बोरो प्लस दे रहे हैं, लेकिन बिल कितने का बनेगा, 19 का बनेगा, क्योंकि एक तो फ्री है। अगर 19 खरीदेंगे तो 20 मिलेगा, ठीक है। और एक का रेट मान लीजिए 75 रुपया लगा लीजिए, तो ये 75 रुपए का एक है, ये हो गया। एंटर प्रेस किया तो ये टोटल आ गया। अगर आप डिस्काउंट देना चाहते हैं तो दीजिए, मैं फिलहाल रहने देता हूं डिस्काउंट, इस पर डिस्काउंट नहीं दूंगा, घाटा हो जाएगा, ठीक है। अब एंटर प्रेस करके इसे एक्सेप्ट करा लीजिए। तो ये वो category थी जो आपको दिखाई नहीं पड़ती थी, जो आपने बनाया लेकिन फिर भी आपको नजर नहीं आ रही थी, वो इस तरह से आपको डिस्प्ले हो जाएगी। अगर आप इसका प्रिंट देखेंगे तो यहां पर इस तरह से अब अल्ट के साथ आपको पी प्रेस करना है और जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे यहां पर आएंगे तो इसका प्रीव्यू देखेंगे। तो प्रीव्यू देखेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर ये बोरो प्लस नजर आ रहा है और बाकी की सारी डिटेल्स नजर आ रही हैं। अगर आप इसमें और भी कुछ ऑप्शन इनेबल करना चाहते हैं तो यहां आपको जाना होगा कॉन्फ़िगरेशन पर और यहां आपको तमाम ऑप्शंस नजर आ जाएंगी। अगर आपने डिस्काउंट दिया है या कुछ और भी देना है तो वो सारी डिटेल आपको यहां पर दिखेंगी। आप यहां से एक्टिवेट या डीएक्टिवेट कर सकते हैं उसको, नरेशन को एक्टिवेट करना और तमाम चीजें यहां से आप एक्टिवेट कर पाएंगे। उम्मीद करता हूं बात आपके समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप शेयर करें। Thank you for watching this video.